हमारा रिस्पी है, ठंदा ठंदा, कूल कूल, बेल की शर्वत समारा स्पेशल रिफ्रेशन ड्रिंक अब हम स्टार्ट करते हैं नमस्ते, मैं हूँ कृति का वेलकम टू मैं शर्वत आज मेरे पापा नी मुझे टास्क दिया है वो टास्क है बेल का शर्वत तो आज मैं अपने पूझे फैमली मेंबर्स के लिए और अपने पापा के लिए शर्वत का शर्वत बनाऊंगी हूँ और बेल हमारी शर्वत बहुदी बन होता है और बेल को गर्मियों में शर्वत बनाके जरूर पिये बनाऊंगी हूँ आप बेल को खा भी सकते हैं और तीसरा चीज़ बेल को इर्मियों में हर जगे पाए जाते हैं और पर हमने अब तक रेस्पी को स्टार्ट में किया तो अब हम स्टार्ट करते हैं लेट्स बिगें रेस्पी मैंने यहां पे एक बेल लिया है इस बेल को मैं जमीन पर पटक कर तोड़ ली हूँ आप आप को भारी चीज़ पर तोड़ सकते हैं अब मैं इसके छिलके को निकाल लूँगे मैंने यहां बेल को तोड़ लिया है और मैंने आप एक बड़ा बरतन लिया है अब मैं बेल के फल्प को इस बड़े बरतर में डाल दूंगी निकाल के अब मैं इसमें पानी डाल के थोड़ा दे रख दूंगी अग्लास पानी लिया है इस पूरे पानी को मैं इसमें डाल के इसको हाथ से मिक्स कर लूंगी जब तत मिक्स करूंगी तब तक अच्छे से पल्प निकल जाएगा देखी धीरे धीरे बेल का गुद्धा निकल रहा है मेरे पापा ने तो मुझे टब काम दिया है वैसे मुझे काम करने में मज़ा बहुत ही आ रहा है मैं इसमें थोड़ा सा पानी और एड़ करूंगी फिर मसाद नहीं देखें। देख सकते हैं इसका गुद्धा इसको इसको एते निकाल कर अच्छे से निकालना है हम इसको छक्षाली से नहीं शालेंगे अगर नहीं इसे चल्षा लेंगे तो इसका देल वाल जाएगा हमें ऐसे निचोड लेना है ऐसे हाथ से और इसके साथ इसके बीज भी निकल जाएंगे इसे हमें हाथ से अच्छे से मसल लेना है देख यह ऐसे हमें निचोड देना है हमें सारे बीजे और रेसे शेर्वत में से निकाल लिया है और अब मैं इसमें चीनी वाला पानी डाल दूँगी हमने इसमें चीनी वाला पानी डाल दिया है अब हम इसे मिक्स करेंगे कि चीनी बुल जाए हमने इसे थोड़ा से चला लिया है अब मैं इसमें थोड़ी से लेमन जूस लिया है इसमें अपर लेमन जूस को एड़ कर दूंगी और मैं या पे थोड़ी सी ब्रेक साल्ट डाल लूंगी अब मैं सिफ्यो से गर मिक्स कर लूंगी अब हमारा शेट बत रही है अब हमारा से सोफ करेंगी मैंने इस ग्लस दे टू अन हाफ ग्लास पानी डाला थाओ अब ही यह बहुत ही काड़ा है अगर आप चाहिए तो इसमें और पानी याट कर सकते हैं अब मैं इसे सफ कर लिया है अब मैं ऊपर से थोगी सी ब्लेक साल्ट डाल दूंगी मैंने इसे सफ कर लिया है अगर आप चाहिए तो इसके ओपर आइस भी डाल सकते हैं पर मुझे थंडा बहुत पसंद है इसलिए मैं ऊपर से थोड़ी आइस टालूंगी मैं आप आइस की डालना नहीं है आपको धंडा चाहिए तो आप फ्रीज में रखके भी पी सकते हैं मैंने फाइनली अपने पापा का डास्का कम्प्लीट कर दिया अब मैं जा रहे हो वुट आपल का शेटवर्थ मेरे पापा को दिन है उससे पहले अगर आपने मेरे अगर आपने मेरे चैनल को लाइट शेयर और सब्सक्राइब ना किया हो तो जरूर कर दें और बेल आपन को प्रेस करना ना भूलें बाई फिर हम फिर मिलेंगे हम अगले वीडियो में ओ मैं तो बाते बाते में टेस्ट करना ही भूल गई अगे शेल बहुत यम्ี है प्लेज आप भी ट्र आई के जिए इसका टेस्ट बहुत ही बहुत ही यम्मी है प्लीज आप भी ट्रय के जिए बाइ फिल्मा मिलों यापको नेक्स वीडियो में थैंक यू